Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का डेली का टाइम फ्रेम लगा हुआ है और यहाँ पर बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन अभी हमें मार्केट में दिख रहा है। अभी पूरा मैं आपको यहाँ पर समझाने वाला हूँ, बट कल हमने यहाँ पर क्या बात की हुई थी कि सिंपल हमने क्या किया था, यहाँ पर टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगाया और आप सिंपली देख सकते हो मार्केट जो है वो 0.618 से रिजेक्ट हो रहा था और हमें लग भी रहा था कि मार्केट यहाँ पर गैप डाउन खुलेगा। बट अगर आप देखोगे मार्केट कहाँ पर खुला, एग्जैक्टली हमारे 0.5 के लेवल पे। मैंने ये लेवल आपके साथ में शेयर भी किया था। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्रीवियसली प्राइस ने 0.5 पर रिजेक्शन लिया था, देन ऑब्वियसली ये 0.5 का लेवल और ये स्विंग हाई यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला था। तो वही मार्केट ने किया, मार्केट ने यहाँ पर ओपनिंग दिखाई और पूरा दिन मार्केट ने यहाँ पर रिकवर कर दिया अपसाइड में। अभी ठीक है, अभी यहाँ पर हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, और अगर आप थोड़ा सा देखोगे तो मार्केट दो रेंज के बीच में फंस चुका है। यही मैंने कल भी आपको बोला था, ये 0.618 और 0.5 के बीच में मार्केट फंस चुका है और जब तक ये यहाँ पर से ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन ना कर दे हमारे लिए कोई भी अच्छा ट्रेड नहीं बनने वाला है। तो अच्छा यही होगा कि हम इस रेंज का वेट करें। तो सिंपल 15 मिनट टाइम फ्रेम में हम क्या कर सकते हैं, हम सिंपल क्या करेंगे, ये 0.5 का लेवल है, ये यहाँ पर मार्क करके रखेंगे, ये 0.618 का लेवल है, ये भी हम यहाँ पर मार्क करके रखेंगे। अभी जिस भी डायरेक्शन में मार्केट ब्रेकआउट देता है या फिर ब्रेकडाउन देता है हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। आपको ये पूरे लेवल्स मिल जाएंगे, आप इसे नोट करके रख सकते हो और अपने चार्ट के ऊपर ड्रॉ कर सकते हो। अगर ये डाउन साइड में ब्रेकडाउन कर रहा है तो आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पर एक बड़ा गैप है, इसकी वजह से अगर ब्रेकडाउन कर रहा है तो ये जो गैप है वो इजीली डाउन साइड में फिल हो सकता है। इसी वजह से दोनों भी साइड में रेडी रहना है। अगर ये अप साइड में ब्रेकआउट कर रहा है तो 0.618 का लेवल ये ब्रेकआउट करेगा, जो कि गोल्डन रेशियो होता है फिबोनाची का। इसी वजह से ये भी एक इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट होने वाला है, ये इंपॉर्टेंट ब्रेकडाउन होने वाला है। बट यहाँ पर बीच में अगर आप ट्रेड करने का ट्राई करोगे तो बहुत ज्यादा स्टॉप लॉस आपके यहाँ पर जा सकते हैं। ठीक है, अभी ये तो हो गई हमारी पूरी पूरी निफ्टी की analysis. अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी की तरफ चलते हैं। तो बैंक निफ्टी में भी सिमिलर स्ट्रक्चर बन रहा था। अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो बैंक निफ्टी में हमने क्या डिस्कस किया था कि मार्केट ने 0.618 तो यहाँ पर से ब्रेकआउट कर दिया है, बट प्राइस जो स्ट्रक्चर बना रहा था आप यहाँ पर देख सकते हो कि impulse move, retracement, impulse move, और यहाँ पर से ये एक रिट्रेसमेंट पेंडिंग थी। उसके लिए हमने एक इंपॉर्टेंट लेवल फाइंड किया। वो लेवल कौन सा था, 40,520 का लेवल। ये जो यहाँ पर बड़ी बियरिश कैंडल बन रही थी इसका हाई, और यहाँ पर जो ये एम टॉप पैटर्न बन रहा था इसका नेक लाइन। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है ही। यहाँ पर से अगर प्राइस रिजेक्ट करता है तो यहाँ पर से मार्केट नीचे आ सकता है, इसे हमने यहाँ पर बात करके भी रखी थी। तो मार्केट ने आज वैसे ही किया, यहाँ पर मार्केट गैप डाउन खुला, देन यहाँ पर से गिरा, अगेन यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर आया। अभी सिंपल अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो किस तरीके का स्ट्रक्चर बन रहा है अगर आप देखोगे तो ये हमारा वो 40,520 ट्वेंटी का लेवल है। यहाँ पर जाके प्राइस बहुत ही अच्छा हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा है, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो प्राइस ने आज एंडिंग में भी जहाँ पर से रिजेक्शन लिया, ये हमारा 0.618 का लेवल है, ये भी एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। और नीचे ये हमारा 0.5 का लेवल है। अभी सिंपल हम यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग जाना है तो मैं आपको सिंपली बताना चाहता हूँ कि अगर हम 40,520 के ऊपर बहुत ही अच्छे से लॉन्ग जा सकते हैं। अगर आपको फिर भी जाना है तो हम यहाँ पर इस वाले नेकलाइन के भी ऊपर लॉन्ग जा सकते हैं, तो ये दो हमारे लॉन्ग के ट्रेड्स बन जाएंगे। बट हो सकता है कि मार्केट यहाँ पर नेकलाइन पे आए, यहाँ पर कोई रिजेक्शन पैटर्न बनाए, देन यहाँ पर से नीचे गिरे, तो ये पॉसिबिलिटीज हो सकती है। इसी वजह से ये ट्रेंड लाइन हमारे चार्ट के ऊपर ड्रॉ होनी ही चाहिए। जब प्राइस यहाँ पर जाएगा, अगर कोई रिवर्सल पैटर्न बनाता है, देन श्योरली हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। और, और भी कुछ पैटर्न्स मैं आपको यहाँ साथ में यहाँ पर शेयर करना चाहता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट दिन भर यहाँ पर आज सपोर्ट ले रहा था, तो ये भी लेवल मैं यहाँ पर चार्ट के ऊपर मार्क करना चाहता हूँ। लगभग 39,880 का लेवल है। अगर प्राइस इसको कल ब्रेकडाउन कर रहा है देन श्योरली हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स आपको यहाँ पर से बता देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो कि 39,745 का ये लेवल है, ये भी एक इंपॉर्टेंट मार्केट प्रोफाइल का लेवल है, इसी वजह से ये एक अच्छे से सपोर्ट का काम कर सकता है। और नीचे हमारा 0.5 का लेवल ही, वो लेवल कौन सा है, 39,610 का लेवल, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर प्रीवियसली रेजिस्टेंस भी लिया था, देन अगेन आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट भी लिया था, मतलब रीटेस्ट किया था। इसी वजह से अगर हम यहाँ पर कोई शॉर्टिंग के ट्रेड ले रहे हैं तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा। अगर मार्केट यहाँ पर से भी नीचे गिर रहा है तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है, ठीक है। तो कुछ इन लेवल्स पे यहाँ पर मैं बैंक निफ्टी में काम करने वाला हूँ। अभी यहाँ पर से स्टॉक्स की तरफ चलते तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि सबसे पहला स्टॉक है हमारा रिलायंस। रिलायंस अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पर है। अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप सिंपल देख सकते हो कि इस वाले ट्रेंड लाइन के बारे में मैंने आपके साथ में बहुत बार शेयर किया है। देन अगेन मार्केट ने क्या किया, यहाँ पर से गिरा और यहाँ पर से ये पुल बैक ले रहा है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर एकदम टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगा दिया और प्राइस इन लेवल्स को बहुत ही अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है। अगर आप देखोगे तो 0.382 प्राइस ने एग्जैक्टली यहीं पर से रिजेक्शन लेके मार्केट नीचे आया था। देन अगेन मार्केट 0.5 पे गया है और 0.5 पे एक इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है। इसी वजह से यहाँ पर बहुत ही अच्छे से ट्रेड्स बन सकते हैं। किस तरीके से ट्रेड करेंगे, अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप सिंपल देख सकते हो। तो ये हमारा है 0.5 का लेवल, ये मैं एक बार यहाँ पर मार्क कर देता हूँ। और प्राइस यहाँ पर kind of descending triangle pattern बना रहा है या फिर फ्लैग टाइप पैटर्न बना रहा है। यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हो कि kind of pennant type pattern बना रहा है, ऐसे भी हम बोल सकते हैं। पैटर्न इंपॉर्टेंट नहीं है, किस डायरेक्शन में ब्रेकआउट देगा ये इंपॉर्टेंट है। अगर ये अपसाइड में कल ब्रेकआउट दे रहा है तो हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं, डायरेक्टली 0.6 मिनट का हम यहाँ पर से टारगेट रख सकते हैं।
अगर ये डाउन साइड में कल ब्रेकडाउन कर रहा है तो हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के भी ट्रेड्स ले सकते हैं। डायरेक्टली यहाँ पर जहाँ पर प्राइस ने रेजिस्टेंस लिया था ये एज अ सपोर्ट का काम करेगा, इसी वजह से यहाँ पर हम टारगेट्स रख सकते हैं। तो ये सेटअप्स यहाँ पर रिलायंस पे बन रहे हैं। अभी नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है H D F C bank. H D F C bank में अगर हम यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप क्लियरली देख सकते हो कि ये एक इंपॉर्टेंट प्रीवियस स्विंग हाई था जिसका प्राइस ने यहाँ पर ब्रेकआउट करने का ट्राई किया, बट ये फेक ब्रेकआउट निकला। देन मार्केट ने यहाँ पर गैप डाउन ओपन की और यहाँ पर एक हॉल्ट कैंडल बन रही है। अगर ये एक्चुअली में फेक ब्रेकडाउन है तो यहाँ पर से मार्केट जो है वो नीचे जा सकता है, क्योंकि इस वाले स्विंग हाई के ऊपर बहुत लोगों ने बाइंग की पोजीशंस बनाई होगी और जैसे ही मार्केट यहाँ पर गैप डाउन खुला या फिर ये फेक ब्रेकआउट हुआ, उनके स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट होना चालू हो जाएगी और यहाँ पर से मार्केट डाउन साइड में रैली लगा सकता है, ये स्टॉक डाउन साइड में रैली लगा सकता है। इसी वजह से यहाँ पर बहुत ही अच्छी trading अपॉर्चुनिटीज बन सकती है। सिंपली आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी बन रही थी जिसका यहाँ पर ब्रेकडाउन एंड यहाँ पर रिटेस्ट भी हुआ और प्राइस यहाँ पर पूरे दिन कंसोलिडेट करती रह गई। तो सिंपल हम क्या करेंगे, इसका यहाँ पर ये, अ, जो बॉटम है वो हम यहाँ पर मार्क करेंगे। जैसे ही कल यहाँ पर से ये ब्रेकडाउन होता है, कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटीज ले सकते हैं। इतना सिंपल यहाँ पर सेटअप बन रहा है। और अगर हम यहाँ पर लॉन्ग जाना है तो हमारा जो प्रीवियस स्विंग हाई है इसके ऊपर ही हमें लॉन्ग जाना पड़ेगा, अदरवाइज यहाँ पर आप ट्रैप हो सकते हो। ये ही दो ट्रेड्स यहाँ पर एच डी एफ सी बैंक में बहुत ही अच्छे बन रहे हैं। ठीक है, तो ये है मेरी पूरी पूरी analysis निफ्टी और बैंक निफ्टी के analysis एंड स्टॉक्स के analysis. होप आपको ये analysis से कुछ ना कुछ तो सीखने को मिला होगा। अगर मिला है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ टेलीग्राम के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.